मनीपाल उनिवरिसिटी कॉलेज मलेशिया मलेशिया का ये मेडिकल कॉलेज मिला का कैमपस मनीपाल का ये कैमपस जिसे की आप बैक्ग्राउंड में देख रहे हैं एरियल व्यूस कॉलेज का इस कॉलेज में फी स्टेक्चर क्या है और इसके सेमेस्टर कभ स्टार्ट होते हैं fee payment का option क्या है साथी साथ अगर आप यहां से mbbs करना चाहते हैं तो फिर neat में आपके कितने marks होने चाहिए अगर कम marks आ रहे हैं या फिर 12th standard है उसमें at least आपके कितने marks होने चाहिए admission की formalities कैसी है और apply कैसे करना है 2022 के admission के लिए ऐसे students जिनके neat में कम marks आ रहे हैं लेकिन 12th में उनके 70% से जादा marks अगर हैं और वो foreign से यानि out of country out of India से अगर वो mbbs करना चाहते हैं तो उस case में यह college यानि Malaysia का जो मेला का campus है मनीपाल group का यह college इसकी complete detail आपके साथ इस छोड़े से वीडियो में हम लोग share करेंगे आप में टिकविंग के साथ बने रहे हैं चैनल अगर आप पहले बार visit कर रहे हैं तो फिर आप इसको subscribe जरो कर दीजे ताकि future के updates आपको non-stop लगातार मिलते रहे हैं guys अगर हम मनीपाल मलेशिया के जो मेलाका में मनीपाल University College मलेशिया में हैं और यहाँ पर अगर आप admission लेना चाहते हैं जो semester wise इनका phase है semester 1 to 4 और phase 2 semester 5 to 9 वहाँ पर कौन कौन से subject में आपको study करनी पड़ेगी ये complete details अभी आप देख रहे हैं अगर हम इनके laboratory की बात करें या फिर clinical skill lab की बात करें classroom की बात करें no doubt this is one of the world class infrastructure जो की मिलाका में मलेशिया में मनीपाल का ये campus है मनीपाल इंडिया में अगर हम केमसी की group की बात करते हैं चाहे वो मनीपाल का college हो या फिर मैंगलोर का या फिर टाटा मनीपाल जो की अभी 2020 में आया है अगर वहाँ पर distribution की हम बात करते हैं दिन guys no doubt की यहां पर higher marks आपको चाहिए cut up बहुत ही उपर जाता है जबकि फिस इसकी 70,000,000 है उसके बाद भी लेकिन अगर आपके neat में marks कम है और आप फॉरण एक option के तौर पर देखना चाहते हैं दिन guys मिलाका का यह मनिपाल का campus आपके लिए one of the best choice हो सकता है अगर आप USMLE या फिर UK में और US में आप practice करना चाहते हैं post MBBS अगर हम fees structure की बात करें दिन guys fees structure जो हम आपसे discuss करने वाले हैं जो की official brochure में मिलाका के इस campus के बारे में दिया गया है जो की आपका US dollar plus INR rupees में अभी आप देख रहे हैं background में सबसे बड़ी बात है यहाँ पर semester wise आपको fees pay करना पड़ता है और semester wise अगर हम fees की बात करेंगे तो USD dollar में यानि United States American dollar में यह 9700 USD है लेकिन इंडियन rupees में यह आएगा आपका approximately 727,500 रुपीज पर semester total 10 semester का आपको यहाँ पर payment करना है और यह total fees आपकी इंडियन rupees में पहुंच जाती है approximately 72,75,000 INR यानि इंडियन rupees में जो other fees है refundable security deposit यह फिर visa fee examination fee books जो है वो nominal charges यहाँ पर दिये गया है thousand rupees जो caution deposit होता है यह payable होता है first semester में सिर्फ और यह refundable होता है visa fees 570 US dollars और examination fees 124 US dollars से लेकर 246 US dollars तक लगता है books और बाकी जो MOH facilities fees है वो यहाँ पर mention कर दी गई है 74 US dollars से लेकर 115 US dollars per year आपका लगता है अगर हम accommodation की बात करेंगे देन accommodation में initial जो addition charges आपका लगता है वो 1350 रुपीज यह आपका जिसके की साथ 225 US dollars का आपका refundable deposit भी शामिल होता है यह complete detail थी fee structure के बारे में अगर हम मेलाका की campus की बात करेंगे देन guys no doubt this is world class infrastructure जो की Malaysia में अगर आप बाहर के option में जाना चाहते हैं लेकिन 12th में at least आपके 70% होने चाहिए क्योंकि 70% से नीचे मेलाका का जो मनिपाल का campus है यह consider नहीं करता है students को admission के लिए apply करने के लिए link वीडियो के description में है आप direct वहाँ से apply कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं वहाँ पर admission लेना मेलाका के campus में need का result कुछी दिनों में declare कर दिया जाएगा और उसके बाद counselling all India की शुरू होगी no doubt कि आप सब को पता है कि इंडिया में admission लेने के लिए government colleges में जहां 600 के आसपार्स marks होई state quota में different states के marks depend करते हैं right 550, 540 तक भी कुछ states में असाम की अगर हम बात करें तो state counselling 535 तक भी admission हो जाता है general candidates के लिए लेकिन ऐसे students जिनके 400 marks है या फिर 350 marks है और लेकिन उनका 12th में 70% से ज़्यादा है अगर आप foreign universities से foreign के colleges से Mbbs करना चाहते हैं guys expensive जरूर होगा Malaysia का ये campus as compared to other countries लेकिन this is one of the best choice if you want to practice post Mbbs in UK and US if you want to know more details about this campus you can whatsapp us on the number which is being shown in the screen right now as well as you can also text your queries on the numbers which is given in the description of this video apply करने के लिए जो link है वो video के description में है आप description से direct click करके आप Malaysia के इस campus में directly apply कर सकते हैं बने रहे हैं मेटकविंग के साथ thank you for watching मेटकविंग thanks a lot